आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपने सर्च कंसोल अकाउंट में domain verification and URL verification को कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आप एक ब्लॉगर हैं तो आप सर्च कंसोल अकाउंट को जरूर चलाते होंगे एंड जब आप फर्स्ट बार अपने सर्च कंसोल अकाउंट को ओपन करते हैं अपनी साइट को ऐड करने के लिए, तो यहाँ पे आपको domain verification या फिर यूआरएल वेरिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं हूँ सर्च कंसोल अकाउंट में एंड यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख सकते हैं जैसे मैं यहाँ पे आता हूँ तो मुझे एक इंस्ट्रक्शन दी जाती है जिसमें मुझे इसे फुलफिल करना होता है एंड ये domain verification के लिए है एंड सेम एज आपको यूआरएल वेरिफिकेशन के लिए भी एक इंस्ट्रक्शन दी जाएगी जो कुछ इस प्रकार से होगी जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो किस तरीके से इसे कंप्लीट किया जाता है फुल ट्यूटोरियल आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित, आपका स्वागत है आज की इस फ्रेश वीडियो में। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपने सर्च कंसोल अकाउंट में। जिस भी आईडी से आपने सर्च कंसोल अकाउंट क्रिएट किया है उसमें आपको लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में, इस पर क्लिक करना है एंड क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे आपको ऐड प्रॉपर्टी का ऑप्शन मिल जाएगा जिस पे आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आपको अगर domain verification करना है तो यहाँ पे अपनी साइट का नेम डॉट कॉम या फिर डॉट इन जो भी है वो डालना है। अगर आपको यूआरएल के थ्रू वेरीफाई करना है तो यहाँ पे आपको एच टी टी पी एस के साथ साथ अपनी डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ साथ अपनी साइट का नेम डालना है। तो मैं यहाँ पे दोनों आपको बताने वाला हूँ। मैं ऑलरेडी यहाँ से इसे ऐड कर चुका हूँ, बस आपको वेरीफाई करके दिखाता हूँ किस तरीके से आपको वेरीफाई करना है। इससे पीछे का प्रोसेस यही है, बस यहाँ पे आपको डालना है, कंटिन्यू करना है एंड जैसे आप कंटिन्यू करेंगे आपको कुछ इस टाइप का इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा जिसके बाद ही आपका ये वेरिफिकेशन कंप्लीट होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले मैं domain verification के बारे में बताता हूँ किस तरीके से आप कर सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते हैं एच टी टी पी एस के साथ आप वेरीफाई करें तो आप सीधा अपनी साइट का नेम डॉट कॉम या डॉट इन जो भी आपका डोमेन है उसे आप डाल के यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं आपकी साइट का नेम यहाँ पे दिख जाएगा एंड नीचे आपको एक कोड दिया जाएगा जिसे आपको कॉपी करना है एंड ये कोड आपको कहाँ पे डालना है इसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो यहाँ से आप इस वीडियो को गौर से देखिएगा। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे आप एक कोड देख सकते हैं थर्ड नंबर रो में एंड इसके आगे आपको कॉपी का एक बटन मिल जाएगा जिस पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ से आप क्लिक कर देते हैं आपका ये जो कोड है वो कॉपी हो जाएगा। अब कॉपी होने के बाद आपको कहाँ पे जाना है, आपको जाना है अपनी होस्टिंग साइट में जहाँ से आपने होस्टिंग लिया हुआ है। अगर आप वर्डप्रेस पे हैं तो वर्डप्रेस पे आपने होस्टिंग जरूर लिया होगा। तो सबसे पहले आपको होस्टिंग साइट को लॉगिन कर लेना है। मेरा जो होस्टिंग है वो होस्टिंगर से है तो मैंने ऑलरेडी इसको लॉगिन करके रखा हुआ है। यहाँ पे मेरी सारी साइट लिंक्ड है। तो यहाँ पे आने के बाद आपको लॉगिन वगैरह कर लेनी है। लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, डोमेन्स का ऑप्शन मिल जाएगा जिस पे क्लिक करना है।
आप होस्टिंगर से कर रहे हो या फिर ब्लू होस्ट से कर रहे हो या फिर नेमचीप से कर रहे हो, किसी भी साइट से आप होस्टिंग ले चुके हो तो यहाँ पे आपको डोमेन्स का एक ऑप्शन जरूर मिलेगा जहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डोमेन्स का ऑप्शन है जिस पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे एक नया पेज ओपन हो जाता है जहाँ पे नीचे की तरफ आपको सारी डोमेन्स दिख जाएगी। चाहे आपने इस साइट से डोमेन लिया हो या फिर नहीं लिया हो, आपने अगर ऐड भी किया होगा तो सारा डोमेन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब जिस भी साइट का आप domain verification कर रहे हैं उसको आपको क्या करना है, उसके आगे मैनेज का ऑप्शन दिया होगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले सर्च कर लेना है कि कौन सी साइट का हमें करना है। तो यहाँ पे मेरे ये साइट है, आप देख सकते हैं tech S nine official dot com. इसके आगे मैनेज का ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब जैसे हम क्लिक कर देते हैं हम आ जाते हैं नेक्स्ट पेज में दोबारा से एंड यहाँ पे आपको आना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका सारा DNS रिकॉर्ड यहाँ पे दिखाया जाएगा। अगर आप ब्लॉगर पे ये चीज़ कर रहे हैं, अगर आपने होस्टिंग वगैरह नहीं लिया, मतलब आप वर्डप्रेस से नहीं है ब्लॉगर से हैं, तो आपको ये चीज़ कहाँ पे करनी है, आपको अपने डोमेन प्रोवाइडर में, यानी अगर आपने गोडैडी से लिया हुआ है कोई भी होस्टिंग तो आपको गोडैडी में चला जाना है एंड वहाँ पे आपको DNS का रिकॉर्ड मिल जाएगा। क्योंकि वर्डप्रेस यूजर हैं इसलिए आपको आपके DNS रिकॉर्ड आपके होस्टिंग साइट में ही मिलेगा, आपको वहाँ पे नहीं मिलेगा। तो दोनों के लिए ये प्रोसेस है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे आने के बाद आपको टीएक्सटी का जो फाइल होगा उसको आपको सर्च करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे क्या बताया गया है। यहाँ पे बताया गया कि आपको सबसे पहले टीएक्सटी रिकॉर्ड को सर्च करना है एंड यहाँ पे आपको टीएक्सटी रिकॉर्ड में ये जो कोड है उसे यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आते हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे एक टीएक्सटी रिकॉर्ड दिया गया है और एक नीचे में ये दिया गया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा जो दूसरा वाला टीएक्सटी रिकॉर्ड है उसको हमको सर्च करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है, ठीक है। उसके आगे एडिट का ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब जैसे इस पर क्लिक कर देते हैं टीएक्सटी है, यहाँ पे एट द रेट है एंड यहाँ पे टीएक्सटी वैल्यू जो है इसको आपको क्या करना है, कट कर देना है। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ से इसे रिमूव कर देंगे या जो हमने कॉपी किया था उसको यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। अब पेस्ट करने के बाद यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन है जिस पे हम क्लिक करेंगे और ये अपडेट हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं DNS रिकॉर्ड अपडेट सक्सेसफुली। इसी तरह से अगर आप ब्लॉगर यूजर है तो आपको यहाँ पे ऐड करना है। अब ऐड करने के कुछ सेकेंड बाद आपको दोबारा से जाना है अपने सर्च कंसोल के इस पेज पे एंड यहाँ पे आपको वेरीफाई का बटन मिल जाएगा जिस पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक कर देते हैं यहाँ पे वेरिफिकेशन कंप्लीट हुआ या फिर नहीं चेक कर रहा है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑनर से वेरीफाइड एंड यहाँ पे गो टू प्रॉपर्टी का ऑप्शन है जहाँ से आप क्लिक करके अपनी साइट की सारी प्रॉपर्टी को देख पाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जब आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे आएंगे तो आपको कोई भी प्रॉपर्टी नहीं दिखेगा एंड दो तीन दिन बाद आपको सारा प्रॉपर्टी दिखना स्टार्ट हो जाएगा। मैं ऑलरेडी इस चीज़ को कर चुका था इसलिए मेरा पुराना रिकॉर्ड यहाँ पे दिखाया जा रहा है। अब ये तो हो गया domain verification किस तरीके से हम कर सकते हैं एंड अब आपको बताते हैं यूआरएल वेरिफिकेशन आप किस तरीके से कर सकते हैं। अगर आप एच के साथ या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ अपनी साइट को लिंक कर चुके हैं, तो वो चीज़ आपको कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे आप यहाँ पे आएंगे एंड HTTPS के साथ अपनी साइट को लिंक करेंगे तो आपको क्या होगा, यहाँ पे एक कोड दिया जाएगा, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे HTTPS के साथ अपनी साइट का डोमेन जो भी नेम है वो मैंने डाल दिया। यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने के बाद ऑनरशिप वेरीफाइड हो चुका है, तो यहाँ पे आपको एक कोड मिलेगा, चूंकि मैंने ऑलरेडी कर लिया है इसलिए यहाँ पे गो टू प्रॉपर्टी का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको सेम उसी तरह का कोड मिलेगा जिसे आपको कॉपी करना है। कॉपी का बटन भी आपको मिल जाएगा। एंड कॉपी करने के बाद आपको जाना है अपने वर्डप्रेस अकाउंट में। अगर आप वर्डप्रेस यूजर हैं, अगर आप ब्लॉगर यूजर है तो आपको जाना है ब्लॉगर के अकाउंट में एंड वहाँ पे जाके आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन आपका मिल जाएगा file editor, theme file editor का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, जहां पे आपको आ जाना है। अगर आप ब्लॉगर यूजर है, ब्लॉगर में भी ये चीज़ आपको मिल जाता है। कहाँ पे मिलेगा वो मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको प्रॉपर तरीके से बताऊंगा किस तरीके से आपको, लेकिन आप लोगों को पता होगा, मुझे पता है, आप लोग अगर यूज़र हैं तो आपको पता होगा कि कहाँ पे थीम फाइल एडिटर आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, हेडर का ऑप्शन सर्च करना है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे हेडर डॉट पी एस पी है, इस पर हम क्लिक करेंगे एंड क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे आपको क्या करना है, हेड यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हेड है, ठीक है। इसके आगे आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद उस कोड को आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद अपडेट फाइल का ऑप्शन है जिस पे क्लिक करके आप इसे सेव कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लगाया हुआ है, इसलिए मुझे लगाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने आपको बता दिया किस तरीके से करना है। एंड जैसे ही आप इसे अपडेट कर देते हैं उसके बाद आप जाएंगे दोबारा से सर्च कंसोल अकाउंट में, यानी यहाँ पे वेरीफाई का एक बटन मिल जाएगा जिस पे आपको क्लिक करना है। एंड क्लिक करते ही आपके सामने भी इस टाइप का एक मैसेज आ जाएगा जिसमें लिखा होगा ऑनरशिप ऑटो वेरीफाइड, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे गो टू प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे एंड आपकी साइट का जो भी प्रॉपर्टी होगा वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो सेम इसी तरह से आप ब्लॉगर पे भी कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है ब्लॉगर पे करने में या फिर इसी ट्रिक को करने में वर्डप्रेस पे, तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको प्रॉपर तरीके से गाइड करूंगा किस तरीके से आपको क्या करना है। तो आशा करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देना है, ताकि आने वाले इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको अपलोड होते ही मिल जाएगी। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।